गुड मॉर्निंग बच्चों। Who did Patrick's homework? हम सिक्स क्लास में हमने ये पार्ट थोड़ा पढ़ा है, अब हम आगे का पार्ट पढ़ेंगे। अभी तक हमने देखा कि पैट्रिक बहुत ही आलसी होता है और वह होमवर्क करना बिल्कुल नहीं चाहता है। उसे होमवर्क करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और जब एक दिन वह देखता है कि उसकी बिल्ली एक छोटे एल्फ, एक छोटे बौने आदमी के साथ खेल रही है, तो वह उसके सामने शर्त रख देता है कि मैं तुम्हें बिल्ली से तभी बचाऊंगा जब तुम मेरा होमवर्क कर दोगे। तो आगे बढ़ते हैं। And true to his word, and true, true पक्का, वर्ड अपने वचन या शब्द, अपनी बात का पक्का या अपने वचन का पक्का, that little elf began to do Patrick's homework. उस छोटे बौने ने पैट्रिक के होमवर्क को करना शुरू कर दिया। अपने वचन के पक्के उस छोटे लिटिल एल्फ ने, बौने ने पैट्रिक के होमवर्क को करना शुरू कर दिया। Except there was one glitch. Glitch problem, समस्या। बौने को केवल एक ही समस्या थी। The elf didn't always know what to do. बौने को हर बार, ऑलवेज हमेशा, हर बार यह पता नहीं होता था कि उसे क्या करना है। And he needed help. Need आवश्यकता, ज़रूरत, और उसे मदद की ज़रूरत पड़ती थी। Help me, help me, he did say. He did say वह कहता था, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। And Patrick would have to help in whatever way. और पैट्रिक को किसी भी तरह से उसकी सहायता करनी पड़ती थी, क्योंकि पैट्रिक को तो अपना होमवर्क करवाना था। एक बार वापस देखेंगे। And true to his word that a little elf began to do Patrick's homework, except there was one glitch. The elf didn't always know what to do and he needed help. Help me, help me, he did say, and Patrick would have to help in whatever way. अपने वचन के पक्के उस छोटे बौने ने पैट्रिक के होमवर्क को, गृह कार्य को करना शुरू कर दिया। सिर्फ एक ही समस्या थी, एल्फ को हर बार यह पता नहीं होता था कि उसे क्या करना है और उसे मदद की ज़रूरत होती थी। वह कहता, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो।
और पैट्रिक को किसी भी तरह से उसकी सहायता करनी पड़ती थी। I don't know this word. मैं इस शब्द को नहीं जानता हूँ। The elf squeaked while reading Patrick's homework. Squeak चिल्लाया, जोर से चिल्लाना। वह एल्फ जोर से चिल्लाया जब वह पैट्रिक का होमवर्क कर रहा था कि मैं इस शब्द को नहीं जानता। Get me a dictionary, मुझे एक शब्दकोश दो। डिक्शनरी शब्दकोश, जिसमें हम मीनिंग के हिंदी अर्थ या कोई वर्ड है उसका हम अर्थ ढूंढ सकते हैं। नो, नहीं। व्हाट्स इवन बेटर, कि इससे ज़्यादा तो यही अच्छा होगा, ठीक होगा। Look up the word and sound it out by each letter. इससे तो अच्छा यही होगा कि तुम इस शब्द को ढूंढो और उसे बोलो। When it came to maths, जब मैथ्स की बारी आई, गणित की बारी आई, Patrick was out of luck. Out of luck अभागा, दुर्भाग्यशाली। तो पैट्रिक तो दुर्भाग्यशाली ही था। What are times tables, कि यह टाइम्स टेबल समय सारणी क्या होती है? The elf shrieked. Shrieked चिल्लाना। वह एल्फ, वह बोना आदमी चिल्लाया। We elves never need that. Elves बौने आदमियों को, नीड आवश्यकता, कि हम बौनों को इसकी कभी आवश्यकता ही नहीं हुई, इसीलिए ये टाइम्स टेबल्स, ये समय सारणी क्या है हमें नहीं पता है। And addition and subtraction and division and fraction. Addition जोड़ना, सब्ट्रैक्शन घटाना, डिवीजन भाग, फ्रैक्शन भिन्न। और वह एल्फ जो होता है वह कहता है कि जोड़ना और घटाना तथा भाग करना तथा भिन्न ये क्या होते हैं। Here sit down beside me, यहाँ मेरे पास बैठो। You simply must guide me. Guide मार्गदर्शन करना, कि तुम्हें मेरा मार्गदर्शन करना पड़ेगा, मुझे गाइड करना पड़ेगा। एल्व्स Know nothing of human history. कि जो एल्फ्स बौने होते हैं वो ह्यूमन हिस्ट्री, ह्यूमन मानव, हिस्ट्री इतिहास, कि वो मानव इतिहास के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है उन्हें। To them it's a mystery. Mystery रहस्य, कि उनके लिए तो ये सब एक रहस्य के जैसा ही है, उनके लिए यह सब एक रहस्य है। So the little elf already a shouter just got louder. इसीलिए वो छोटा जो एल्फ होता है, भोना होता है, जो पहले से ही चिल्ला रहा होता है, उसकी आवाज़ में थोड़ी और तेज़ी आ जाती है, वो थोड़ा और ज़ोर से चिल्लाता है। Go to the library, library पुस्तकालय, कि पुस्तकालय जाओ। I need books, मुझे किताबों की ज़रूरत है। मोर एंड मोर बुक्स, ज़्यादा और ज़्यादा किताबें की मुझे आवश्यकता है। And you can help me read them too, और तुम्हें उन्हें पढ़ने में मेरी सहायता करो। तो वह एल्फ अब उसे मैथ तो उसे बिल्कुल नहीं आती है, तो वह उसे कहता है कि हम दोनों में से मैथ के ये जो फॉर्मूलाज है ये कुछ भी नहीं होते हैं, तुम यहाँ मेरे पास बैठो और मेरी हेल्प करो। As a matter of fact, matter of fact वास्तव में, वास्तव में एवरी डे प्रत्येक दिन, in every way the little elf was a nag. Nag क्या होता है? तंग करने वाला। और कैसे तंग करने वाला? लगातार तंग करने वाला होता है, उसे नेग कहते हैं। हर तरह से वह एल्फ तंग करने वाला था। Patrick was working harder than ever and was it is it a drag. Drag क्या होता है? नीरस। पैट्रिक हमेशा से कहीं ज़्यादा मेहनत कर रहा था और यह क्या उबाऊ था? यानी पहले पैट्रिक को यह बोरिंग रखता था होमवर्क, लेकिन अब उसको पता है मेरा होमवर्क तो एल्फ करेगा, लेकिन एल्फ किससे मेहनत करवा रहा था पूरी? पैट्रिक से ही। He was staying up nights, वह रातों को जागता था। Had never felt so weary. Weary थका हुआ, पहले कभी इतना थका हुआ उसने महसूस नहीं किया था। वाज गोइंग टू स्कूल, और वह स्कूल जाते हुए भी उसकी आंखें कैसी थी? With his eyes puffed and bleary. Puffed क्या होता है? सूजी हुई, और ब्लियरी उनिंदी, नींद वाली आंखें।
तो पहले उसने कभी भी इतना थका हुआ अपने आप को महसूस नहीं किया था, लेकिन अब वह उन्हीं सूजी आँखों से और आँखों में नींद लिए उनिंदी आँखों से वह स्कूल जा रहा था। यानी इस पैराग्राफ में हमें बताया गया है कि जो एल्फ है वह पैट्रिक से पूरी मेहनत करवा रहा था। पैट्रिक इस भरोसे पे मेहनत कर रहा था कि उसका सारा होमवर्क तो एल्फ करेगा, लेकिन एल्फ ने उससे पहले ही कहा कि डिक्शनरी में से मुझे कुछ समझ में नहीं आता है, इसीलिए तुम्हें मेरी हेल्प करनी पड़ेगी। एल्फ पैट्रिक से पूरी मेहनत करवा रहा था और पैट्रिक भी मेहनत कर रहा था कि मेरा होमवर्क तो एल्फ कर देगा। यहाँ आप चित्र में देख सकते हैं कि पैट्रिक कितना मन लगा के पढ़ रहा है। उसके पास बुक्स भी पड़ी है और एल्फ उससे पूछ पूछ के उससे पूरा पढ़वा रहा है। पैट्रिक जब रात दिन मेहनत करने लगा तो आँखें भी उसकी सूजने लगी और वह उनिंदी और सूजी हुई आँखों से ही स्कूल जाने लगा, क्योंकि उसकी आँखों में नींद पूरी नहीं हो पाती थी, क्योंकि वह ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर रहा था। फाइनली अंत में the last day of school arrived. School का आखिरी दिन आ गया। And the elf was free to go. और अब जो वह एल्फ था वह जाने के लिए फ्री था, आज़ाद था, स्वतंत्र था। एज फॉर होमवर्क, और होमवर्क की जैसे की बात है, देर वाज नो मोर, अब वह ज़्यादा होमवर्क था नहीं। So he quietly and slyly slipped out of back door. Slyly चुपचाप, बिना देखे हुए, क्वाइटली शांति से, सो, इसीलिए वह चुपचाप से पीछे के दरवाजे से बाहर चला गया। Patrick got his A's. Patrick ने सभी सब्जेक्ट में ए ग्रेड प्राप्त किया था। His classmates were amazed. Amazed हैरान। उसके जो क्लासमेट सहपाठी थे वे सभी हैरान थे। His teachers smiled. उसके जो अध्यापक थे वह खुश थे। And were full of praise. Praise प्रशंसा, और वह सभी पैट्रिक की प्रशंसा कर रहे थे। एंड his parents, और उसके जो पेरेंट्स है, माता पिता है, they wondered what had happened to Patrick. उसके जो माता पिता थे उन्हें तो बहुत वंडर्ड, बहुत अचंभा हुआ, आश्चर्य हुआ कि पैट्रिक को क्या हो गया है।
He was now the model kid. Model Adarsh, kid बच्चा। अब वह एक आदर्श बच्चा था। He was now the model kid. Cleaned his room. वह अपना कमरा साफ करता। Did his chores, chores दैनिक काम। वह अपने दैनिक काम करता। Was cheerful. वह हमेशा चीयरफुल, चीयरफुल क्या होता है? खुश। वह हमेशा खुश रहता। नेवर रूड, वह कभी भी रूड अभद्र व्यवहार नहीं करता। लाइक जैसे he had developed a whole new attitude. Whole पूरा, डेवलप विकसित होना, एटीट्यूड व्यवहार। इस तरह उसने बिल्कुल एक नया व्यवहार विकसित कर लिया, एक नया, नया ही रवैया अपना लिया था। पैट्रिक को सभी सब्जेक्ट में ए ग्रेड मिला था और पैट्रिक बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि उसने मेहनत तो की थी, लेकिन उसे अभी तक यही लग रहा था कि उसका सारा काम एल्फ ने ही किया है। पैट्रिक के क्लासमेट और टीचर्स बहुत ज़्यादा खुश थे। टीचर उसकी बहुत ज़्यादा प्रशंसा कर रहे थे और बहुत खुश थे क्योंकि वे पहले भी पैट्रिक को हमेशा समझाते रहते थे कि तुम्हें कुछ होमवर्क करना चाहिए, कुछ पढ़ाई करनी चाहिए ताकि तुम्हारे कुछ ध्यान में आए। पैट्रिक के जो पेरेंट्स थे, माता-पिता थे, वे तो बहुत ही ज़्यादा खुश थे। उन्हें तो बहुत ही अचंभा और हैरानी हो रही थी कि पैट्रिक में इतना सुधार कैसे आया है। ऐसा लग रहा है जैसे कि उसमें पूरा व्यवहार, उसका पूरा एक नया ही विकास हुआ है। पैट्रिक पहले आलसी लड़का था, उसे होमवर्क करना बोरिंग लगता था, वह पढ़ाई से दूर ही भागता था। अपने कक्ष कमरे को सही करना, अपने सामान को व्यवस्थित रखना, ये सब वह कभी नहीं करता था, वह इनकी तरफ देखता भी नहीं था। अब पैट्रिक में बहुत से बदलाव हुए थे। वह अपने सामान को सही से रखता था, अपना रूम साफ करता था, अपने दैनिक कार्य स्वयं करता था।
You see, in the end, तुम्हें पता है, अंत में Patrick still thought he did made that tiny man do all his homework. तुम्हें पता है, अंत में पैट्रिक यही सोचता है कि उसने एल्फ से अपना सारा होमवर्क करवाया। But I will share a secret. Secret रहस्य, परंतु मैं एक रहस्य बताता हूँ। Just between you and me, जो सिर्फ आपके और मेरे बीच रहेगा। I wasn't the elf, it wasn't the elf, Patrick had done it himself. Homework elf ने नहीं बल्कि पैट्रिक ने खुद किया था, स्वयं किया था। पैट्रिक यही सोचता है कि उसने अपना होमवर्क एल्फ से करवा लिया, लेकिन एल्फ पैट्रिक को पूरी मेहनत में लगा देता है और सारा होमवर्क पैट्रिक खुद करता है। चलो बच्चों, हमारा फर्स्ट लेसन कंप्लीट हो गया है। स्वस्थ रहो, मस्त रहो।